नमस्कार दोस्तों, Suruchi A1 Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बीटरूट का पाउडर। beetroot powder एक बार बना के रखने के बाद इसका इस्तेमाल हम कई महीनों तक कर सकते हैं। beetroot powder का इस्तेमाल हम अलग अलग रेसिपीज़ में करते हैं। हम इसका जूस भी बना सकते हैं या फिर हम इसे स्किन केयर या फिर हेयर केयर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं बीटरूट का पाउडर। beetroot powder बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के बीटरूट लिए हैं और इनका वज़न करीबन आधा किलो है। तो सबसे पहले हम इन्हें पानी में डालकर अच्छे से धो लेंगे, इस तरह से मसल मसल के। बीटरूट को धोने के बाद मैंने इन्हें अच्छे से पोंछ लिया है। अभी हम इसके छिलके निकाल लेते हैं इस तरह से। छिलकों को हम फेंक के नहीं देंगे तो इसका भी हम अलग से इस्तेमाल करने वाले हैं। तो इस तरह से सभी इसके छिलके निकाल लेते हैं। बीटरूट का पाउडर हम घर पे बहुत ही आसानी से और सस्ते में बना सकते हैं। अगर आप इसे मार्केट में ख़रीदने जाओगे तो यह बहुत ही महँगा मिलेगा आपको। तो मैंने इसे छील लिया है। अभी हम आगे का और पीछे का पार्ट निकाल लेंगे इस तरह से। इसी तरह से बाकी बीटरूट को हम छिलके और आगे का और पीछे का पोर्शन निकाल लेते हैं। यहाँ पे सभी बीटरूट के मैंने छिलके निकाल लिए हैं और इस तरह से प्लेट में रख लिए हैं। तो अभी हम इन्हें कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से। हमें इन्हें धूप में सुखाना है तो मैं यहाँ पे इन्हें कद्दूकस कर रही हूँ। कद्दूकस करने से ये बहुत ही आसानी से धूप में सूख जाते हैं। आप चाहो तो इसके बारीक बारीक पीसेस भी कर सकते हो। बीटरूट को आप चिप कटर से भी कट कर सकते हो, उसे भी बहुत ही आसानी से इसके स्लाइस हो जाएँगे। तो सभी बीटरूट को मैं इसी तरह से कद्दूकस करके ले रही हूँ। इस तरह से सभी बीटरूट को मैंने कद्दूकस कर लिया है और इसका कलर आप देख सकते हो कितना अच्छा है। तो अभी हम इन्हें धूप में सुखाने के लिए तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो थाली ली है, उसमें हम इन्हें फैला के डालेंगे इस तरह से। बीटरूट के पीसेस को सूखने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन कद्दूकस के और बीटरूट बहुत ही आसानी से जल्दी सूख जाता है। कद्दूकस के और बीटरूट मैंने दो थाली में डाला है इस तरह से फैला के और एक प्लेट में रखे हैं छिलके, तो मैंने इन्हें धूप में रख दिया है। तो अभी हम इसके ऊपर डालेंगे एक चुन्नी, ताकि इसमें धूल मिट्टी या फिर बाल ना जाए और हमारा beetroot powder साफ सुथरा तैयार हो जाए। चुन्नी को हम इस तरह से थाली के नीचे दबा के रखेंगे ताकि चुन्नी हवा से उड़े नहीं, या फिर आप इसके ऊपर पत्थर या फिर कोई भी भारी चीज़ रख सकते हो ताकि वो हवा से उड़े नहीं। बीटरूट को हम तीन से चार दिन धूप में सुखा लेते हैं और इन्हें सूखने के लिए समय थोड़ा कम ज़्यादा लग सकता है क्योंकि यह धूप पे डिपेंड है कि धूप कितनी अच्छी है।
चार दिन बाद मैंने बीटरूट को धूप में से निकाला है और यह बहुत ही अच्छे से सूख चुके हैं। जो दो थाली में था बीटरूट, वो मैंने एक ही थाली में कर लिया है और दूसरी प्लेट में है छिलके। सूखे हुए बीटरूट को दबाने के बाद इस तरह से आवाज़ आती है। इस आवाज़ से हमें यह समझ आता है कि हमारा बीटरूट अच्छे से सूख चुका है और इस छोटी प्लेट में है छिलके। सूखे हुए बीटरूट को मैं मिक्सर के छोटे जार में डाल रही हूँ और अब हम इसका पाउडर बनाएँगे। हमें हमेशा छोटा जार ही लेना चाहिए, इसमें बहुत ही आसानी से पाउडर बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे ढक्कन लगा के ले रही हूँ। सूखे बीटरूट को मैंने पीस लिया है और यहाँ पे बहुत ही अच्छी पाउडर बनी है। आप देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा आया है। पीसी हुई beetroot powder को हम छान के लेंगे एक छन्नी से। छानने से क्या होगा, जो मोटा होगा वो ऊपर ही रह जाएगा और हमें अच्छी फाइन पाउडर मिल जाएगी। तो इस तरह से आप देख सकते हो कितनी अच्छी पाउडर बनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो छन्नी पे इतना मोटा बचा है तो मैं इसे फिर से मिक्सर के जार में डाल रही हूँ और अभी मिक्सर के जार में डालेंगे बचा हुआ बीटरूट। तो इसे डाल के फिर से एक बार अच्छे से पाउडर बना लेते हैं। सूखे हुए बीटरूट को मैंने दो बैच में पीस के लिया है तो ये इसे मैंने पीस लिया है, इसे भी छान लेते हैं और ऊपर मोटा बचेगा उसे मैं फिर से मिक्सर के जार में डाल दूँगी। के बाद यह जो मोटा बचता है इसका इस्तेमाल हम एज ए स्क्रब कर सकते हैं। तो मिक्सर के जार में डाल देते हैं बीटरूट के सूखे हुए छिलके, इसे भी हम अच्छे से पीस लेंगे और इसका पाउडर बना लेंगे। छिलकों को मैंने पीस लिया है और इसका भी बहुत ही अच्छा पाउडर बन चुका है। इस पाउडर को मैं छान के नहीं लूँगी क्योंकि इसका इस्तेमाल हम एज ए स्क्रब या फिर मेहंदी भिगोने के लिए करने वाले हैं। यहाँ पे बीटरूट और बीटरूट के छिलके का पाउडर बन चुका है तो दोनों पाउडर को हम एट एट कंटेनर में भर के रखेंगे। यह पाउडर आप फ्रिज में रखिए और यह आठ से नौ महीने तक ख़राब नहीं होता। सिर्फ यह पाउडर निकालते समय हमें गीला चम्मच नहीं डालना है, वरना यह पाउडर जल्दी ख़राब हो सकता है। तो आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छा पाउडर घर पे बनाया है हमने। इस पाउडर का इस्तेमाल आप किसी भी सब्जी में कर सकते हैं या फिर किसी भी रेसिपी में आप इस पाउडर से बीटरूट का जूस भी बना सकते हैं। beetroot powder का इस्तेमाल एज अ फूड कलर भी कर सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है सब्जी या फिर किसी भी रेसिपी में। या फिर इस पाउडर का इस्तेमाल आप स्किन केयर या फिर हेयर केयर के लिए कर सकते हैं।
बीटरूट के छिलके का पाउडर का इस्तेमाल एज ए स्क्रब हम कर सकते हैं या फिर मेहंदी भिगोते समय यह पाउडर हम डाल सकते हैं। इससे मेहंदी को बहुत ही अच्छा कलर आएगा। आज हमने बहुत ही आसानी से और सस्ते में यह पाउडर घर पे बनाया है। अगर आप इसे मार्केट में ख़रीदने जाओगे तो यह बहुत ही महँगा मिलेगा आपको। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए घर पे। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.